जय हिंद दोस्तों। तो चलिए आज एक नया लेक्चर लेके आ गए हैं आपके लिए। तो कृषि सांख्यिकी हमने देखा था पिछली क्लास में, अब आज की क्लास है कृषि सांख्यिकी दूसरी, सेकंड पार्ट उस सांख्यिकी का, जिसमें हम देखेंगे समांतर माध्य कैसे निकालते हैं, माध्यिका कैसे निकालते हैं, बहुलक कैसे निकालते हैं, ये सारी चीजें। बहुत ही शानदार वीडियो होने वाला है, बहुत ही शानदार चैप्टर है और पूरे मैथमेटिक्स का सबसे इजी चैप्टर यही है, है ना। चलिए आज इसको स्टार्ट करते हैं। इसके क्वेश्चंस देखेंगे हम। इसमें से चार नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाना है, तो चार नंबर के क्वेश्चंस देखेंगे क्या क्या हो सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होने वाले हैं ये। अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस करके चले जाएंगे तो हो सकता है इसी में से आपको एक क्वेश्चन एग्जाम में देखने के लिए मिल जाए। तो चलिए आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, समांतर माध्य और माध्यिका में अंतर लिखना है। मतलब आपने सुना होगा, दसवीं में भी आपने किया होगा कि समांतर माध्य और माध्यिका क्या होता है, इसमें अंतर स्पष्ट करना है, तो इसको हम देख लेते हैं। समांतर माध्य में क्या है, समांतर माध्य दिए गए पद मूल्यों के योग फल में पदों की संख्या का भाग देने पर प्राप्त होता है। बिल्कुल सही बात है। समांतर माध्य कैसे होते हैं, जितने उसके पद मूल्य होते हैं सभी को जोड़ देते हैं और जितने होते हैं उससे भाग दे देते हैं। माध्यिका में क्या होता है, आंकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने पर बिल्कुल मध्य में पड़ने वाला आंकड़ा माध्यिका होता है। बिल्कुल सही बात है। माध्यिका में क्या करते हैं, जैसे कोई रो डाटा दिया है इस तरह से दो चार तीन पांच दो एक, इस तरह से कोई डाटा दिया हुआ है, इसकी माध्यिका निकालना है तो पहले इनको क्या करेंगे, पहले इनको अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेंगे। अवरोही क्रम में लिखने के बाद इनको क्या करेंगे, जो इनका बीच वाला होगा, मध्य वाला, वही क्या हो जाएगा, हमारी माध्यिका हो जाएगी। आगे हम क्वेश्चंस भी करेंगे। दूसरा क्या है, यह समस्त पद मूल्यों पर आधारित होता है। बिल्कुल सही बात है, सब पर निर्भर करता है। इसमें सभी पद मूल्यों को, पदों को महत्व नहीं दिया जाता है, आंकड़ों को आरोही अवरोही क्रम में लिखना आवश्यक होता है। इसमें सभी पदों को महत्व नहीं देते हैं। क्यों नहीं देते हैं? क्योंकि इसमें हमको बीच वाले आर, इसको अवरोही क्रम में एक बार लिख लिए, उसके बाद बीच वाले से मतलब है, आगे पीछे वालों से कोई मतलब ही नहीं है। तीसरा क्या है, इसमें पदों को आरोही या अवरोही क्रम में लिखना आवश्यक नहीं है। इसमें क्या होता है, आरोही या अवरोही क्रम में लिखना आवश्यक होता है। इसमें क्या है, यह बीज गणितीय विवेचन के लिए उपयुक्त है, यह बीज गणितीय विवेचन के लिए उपयुक्त नहीं है। एल्जेब्रिक कैलकुलेशन के लिए उपयुक्त है समांतर माध्य, और एल्जेब्रिक कैलकुलेशन के लिए उपयुक्त नहीं है ये माध्यिका। नेक्स्ट क्या है, इसे केवल निरीक्षण द्वारा ज्ञात नहीं किया जा सकता है। अब देखिए, इसे केवल निरीक्षण द्वारा ज्ञात नहीं कर सकते, मतलब इसको केवल देख रेख से हम इसका अंदाजा नहीं लगा सकते, कैलकुलेशन हमको करना पड़ेगा। लेकिन माध्यिका, माध्यिका में क्या है, छोटी श्रेणी में इसकी गणना निरीक्षण से भी संभव है। जैसे छोटे छोटे अंक दिए हैं, उनको हमने आरोही क्रम या अवरोही क्रम में लिख लिया और बीच वाला बता दिया, तो इसको आसानी से कर सकते हैं। इसमें क्या है, इसे रेखा चित्र द्वारा ज्ञात नहीं किया जा सकता, इसे रेखा चित्र द्वारा भी ज्ञात किया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है। समांतर माध्य को हम फार्मूला लगा के ही ज्ञात कर सकते हैं, जबकि माध्यिका को हम अगर एक डायग्राम बना के दें, है ना, चार्ट बना दें, उससे भी हम माध्यिका को पता कर सकते हैं।
चलिए, ये था हमारा अंतर, एक छोटा सा क्वेश्चन। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, आदर्श माध्य के आवश्यक गुण क्या है? तो आदर्श माध्य के गुण देख लेते हैं। माध्य की परिभाषा निश्चित एवं स्पष्ट होना चाहिए। परिभाषा क्या होनी चाहिए? निश्चित और स्पष्ट। इसे अनुसंधानकर्ता के अनुमान पर नहीं छोड़ना चाहिए। अनुसंधानकर्ता के अनुमान पर नहीं छोड़ना चाहिए, मतलब जो जहां लेबोरेटरीज है हमारी, यहाँ पे प्रैक्टिकल्स हो रहे हैं या हम डाटा कलेक्शन कर रहे हैं, डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं, उसमें से प्रिडिक्शन लगा रहे हैं, उस पर नहीं छोड़ सकते हम समांतर माध्य को। समांतर माध्य हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा, कैलकुलेट करके निकालना पड़ेगा और एक एग्जैक्ट वैल्यू। एक्चुअली में समांतर माध्य जो है बच्चों वो एवरेज होता है, एक तरह का क्या होता है, औसत होता है। जैसे मान लीजिए दो चीजें हैं, दो और पांच, इनका समांतर माध्य चाहिए तो हम क्या करेंगे, दो प्लस पांच बटे दो, ये क्या है, ये तो एवरेज ही तो है, कितना आ जाएगा, पांच दो सात बटे दो बराबर तीन दशमलव पांच। तो ये क्या निकाल रहे हैं हम, एवरेज ही तो निकाल रहे हैं। तो ये एक्चुअली में क्या होता है, एवरेज होता है और कैलकुलेशन बेस्ड होता है। इसमें क्या है, कैलकुलेशन हमको करनी पड़ती है। नेक्स्ट, इसकी गणना सरल होनी चाहिए। इसकी गणना मतलब जो कैलकुलेशन करते हैं हम वो क्या होना चाहिए, थोड़ा सा सरल होना चाहिए। तो बिल्कुल सरल होता है, एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, उसमें वैल्यू पुटअप करते हैं, एक सारणी बना लेते हैं, टेबल बना लेते हैं, उसके बाद एक लाइन में आंसर आ जाता है। हम इसके अभी क्वेश्चंस भी देखेंगे। यह समस्त पद मूल्यों पर आधारित होनी चाहिए, बिल्कुल होती ही है। जैसे मान लीजिए दो तीन पाँच एक चार इस तरह के हैं तो सभी पर आधारित होती है, सभी को जोड़ेंगे और फिर भाग देंगे, कितना, एक दो तीन चार पाँच, पाँच से भाग देंगे, तो सभी पद मूल्यों पर आधारित होनी चाहिए। यह एक निश्चित संख्या होनी चाहिए, संख्या इसमें क्या है, निश्चित होनी, जैसे समांतर माध्य की वैल्यू आई मान लीजिए 28.5, तो ये क्या है, निश्चित संख्या है, तो ये क्या होनी चाहिए, एक निश्चित संख्या होनी चाहिए। इसके बाद क्या है, यह एक निरपेक्ष संख्या होनी चाहिए, अर्थात यह प्रतिशत अथवा अन्य किसी सापेक्ष के रूप में व्यक्त नहीं होनी चाहिए। देखिए बिल्कुल सही बात है, यही चीज जैसे हमने लिखी तो ये एक निरपेक्ष होना चाहिए, किसी के बेस्ड नहीं होनी चाहिए। जैसे इसकी वैल्यू कभी 3.4x नहीं हो सकती है, क्योंकि x की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, तो इसका मान क्या है, निरपेक्ष होना चाहिए, ये किसी अन्य पर वेस्ट नहीं होना चाहिए। जैसे इसका आंसर आ सकता है 25, बिल्कुल करेक्ट है, समांतर माध्य आ सकता है, तो इस तरीके से इसको होना चाहिए। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों की सहायता से माध्यिका ज्ञात कीजिए। माध्यिका ज्ञात करना है तो माध्यिका का हमारा फॉर्मूला होता है सम और विषम के लिए अलग अलग। जब सम होते हैं दिए गए आंकड़ों की संख्या क्या होती है, सम होती है तो अलग होता है, विषम की अलग होती है। तो सूत्र क्या है, एक बटे दो एन बटे दो में पद का मान, एन निकालेंगे कितने, टर्म कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस है, कितना है, एन का मान दस हो गया। एन बटे दो पद का मान प्लस एन बटे दो प्लस एकवें पद का मान, ये क्या होता है हमारा सूत्र होता है।
अगर मान लीजिए कि यही ये ऑड होता, दस ना हो के मान लीजिए अगर ना होता तो माध्यिका का सूत्र बदल जाता, सूत्र क्या हो जाता, सूत्र हो जाता एन प्लस एक बटे दोवें पद का मान, केवल इतना सूत्र हो जाता। अगर यहाँ पे ये दस न हो के नौ होता, कोई विषम संख्या आती, ये जो हमको दिए गए हैं, ये सारे पद दिए गए हैं, तो ये सारे पद अगर विषम में होते हैं तो इसका सूत्र क्या हो जाता, ये हो जाता। अभी हमको सम में दिया हुआ है, दस दिया हुआ है, तो अभी हम देख लेते हैं इसको। तो देखिए क्या हो जाएगा, एन कितना आ गया दस, तो एक बटे दो फॉर्मूले में रखेंगे दस बटे दोवें पद का मान, फिर दस बटे दो प्लस एकवें पद का मान। तो इसमें क्या आ रहा है, पांचवें पद का मान प्लस छठवें पद का मान। पांचवा पद कौन सा है, एक दो तीन चार, पांचवा पद उन्नीस है, प्लस छठवां पद क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। तो उन्नीस प्लस बीस, इसको सॉल्व करेंगे उनतालीस बटे दो आएगा, क्या आ जाएगा, नाइनटीन पॉइंट फाइव इसका आंसर आ गया। तो इस तरीके से बहुत ही सरल सवाल है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इसको कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फिर इसके बाद एक ये क्वेश्चन आ गया, शासकीय बाल उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बेलगहाना के कक्षा बारह बारहवीं के छात्रों के विज्ञान एवं विज्ञान के तत्व एवं गणित में प्राप्त हिंदी एकदम बहुत ही जबरदस्त तरीके से यहाँ पे लिखी गई है। ये गांव का नाम आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, बहुत अजीब टाइप का है, बेलगहना है ना, इसको चाहें तो कुछ अपने गांव का नाम लिख सकते हैं। इसमें देखिए क्या है, छात्रों ने कोई एग्जाम दिया है और उस एग्जाम के जो है तो इसमें नंबर दिए हुए, मार्क्स दिए हुए हैं, कोई पेपर दिया है, परीक्षा दिया है, उसके नंबर दिए हैं। अब इसकी क्या करना है, प्राप्तांकों की माध्यिका ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना बच्चों, माध्यिका। तो माध्यिका ज्ञात करने के लिए हम पहले क्या करते हैं, आरोही क्रम या अवरोही क्रम में लिखते हैं। तो इसको आरोही क्रम में लिख देंगे। आरोही क्रम मतलब बढ़ते क्रम में लिखना है, है ना, छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर सबसे बड़ा। देख लेते हैं इस पूरे में सबसे छोटा कितना है, 48 दिख रहा है, 48 लिख दिए। 48 के बाद क्या दिख रहा है, 48 के बाद दिख रहा है 51, 51 लिख दिए। 51 के बाद कितना दिख रहा है, 55, 55 लिख दिए। फिर 56, 56, 57 है क्या, 57 नहीं है। 58 है क्या, 58 है, 58 लिख दिए। इसके बाद 59 नहीं है। इसके बाद क्या है, 60, 60 लिख दिए। फिर 60 के बाद क्या है, 65 है, 65 लिख दिए। 66 है, 66, 67 नहीं है, 68 है। फिर उसके बाद 70 है और 72। तो ये क्या लिख दिए, इनको आरोही क्रम में लिख दिए। अब इसे जो बीच वाला होगा वही हो जाएगा क्या, हमारी माध्यिका। तो देख लेते हैं पदों की संख्या कितनी है, 11 है, जो कि क्या है, विषम है। अच्छा, विषम के लिए हमने अभी आपको एक सूत्र बताया था, क्या होता था, n plus एक बटे दो पद का मान। तो n कितना है, 11 है, n plus एक बटे दो पद का मान, तो क्या हो जाएगा, छठवें पद का मान। छठवां पद क्या है, दस एक ग्यारह, सॉरी ग्यारह एक बारह, कितना हो जाएगा, बारह बटे दो मतलब छह। छठवें पद का मान, छठवां पद क्या है देख लेते हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह। छठवां पद क्या है? साठ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? साठ हो जाएगा। चलिए, अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब देखिए, ये आ गए थोड़ा सा जिसमें आपको आवृत्ति दी रही, दी हुई होगी, है ना? इसमें आपको क्या दी हुई है? आवृत्ति दी हुई। इसको हम आवृत्ति बोलते हैं या फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं बच्चों? फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। ये फ्रीक्वेंसी दी हुई है। तो जैसे देखिए, ऊंचाई दिया हुआ है सेंटीमीटर में, कितना दिया है? दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, इस तरह की एक सारणी बना लेंगे, है ना? और पौधों की संख्या, इसमें निकालना कि हमको समांतर माध्य समांतर माध्य का फॉर्मूला होता है summation of F X upon summation of X. तो ये लिखा हुआ है, फॉर्मूला लिखा हुआ है summation of F X upon summation of X. F क्या होता है? एफ होती है फ्रीक्वेंसी हमारी जो नीचे दी होती है, है ना? इसको क्या बोलते हैं? इंग्लिश में बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। ये होती है हमारी फ्रीक्वेंसी और ये हमारा होता है एक्स, जो चीजें दी गई होंगी। इसका मतलब ये है ऊंचाई जो दी है, जैसे 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर के पौधों की संख्या कितनी है? एक है। उसी तरीके से 11 सेंटीमीटर के पौधों की संख्या कितनी है? तो चार है। उसी तरीके से 12 सेंटीमीटर के पौधों की संख्या कितनी है? तो पाँच है। 13 सेंटीमीटर के पौधों की संख्या कितनी है? सात है। इसी तरीके से ये दिया हुआ है। तो हमको क्या चाहिए? हमको समांतर माध्य का फॉर्मूला पता है, summation of F X upon summation of F होता है। एफ क्या है? एफ तो हमको दिया हुआ है। इस समेशन का मतलब क्या होता है? समेशन का मतलब होता है योग, जोड़। मतलब समेशन एफ लिखा है तो इन सारे एफ को जोड़ देंगे, है ना? इस तरीके से जोड़ देंगे। चार एक पांच पांच दस सात सत्रह और सत्रह तीन सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस पांच तीस, इस तरीके से इसको क्या करेंगे? जोड़ देंगे। समेशन एफ एक्स हमको चाहिए, क्या चाहिए? एफ एक्स। तो पहले एफ इंटू एक्स निकालेंगे, उसके बाद इन सबको जोड़ देंगे, तो यहाँ पे हमको क्या आ जाएगा? समेशन ऑफ एफ एक्स आ जाएगा। तो आइए देख लेते हैं, ये टेबल बना लिए हैं। एफ एक्स में क्या है, इसमें इसका इंटू कर देना है, तो दस में एक का गुणा करेंगे तो दस ही आएगा। फिर ग्यारह, ग्यारह में चार का गुणा करेंगे चौवालीस आएगा। फिर बारह में पांच का गुणा करेंगे साठ आएगा। तेरह में सात का गुणा करेंगे इक्यानवे, तेरह सते इक्यानवे। चौदह में आठ का गुणा करेंगे चौदह आठ एक सौ बारह। पंद्रह में पांच का गुणा करेंगे पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, सबको जोड़ देंगे कितना हो जाएगा? देखिए इसको जोड़ के हम देख लेते हैं एक बार। चार एक पांच, पांच दो सात, सात पांच बारह की दो हासिल एक, चार एक पांच और छह पांच ग्यारह, ग्यारह नौ इक्कीस, इक्कीस एक बाईस और बाईस सात उनतीस, उनतीस एक नहीं बाईस सात उनतीस, चार चार एक पाँच, पाँच दो सात, पाँच बारह की दो हासिल एक, चार एक पाँच छः ग्यारह और ग्यारह में नौ जोड़ा तो बीस, बीस, बीस और इक्कीस, इक्कीस और इक्कीस में सात जोड़ा तो अट्ठाईस, अट्ठाईस में एक जोड़ा तो उनतीस, फिर ये कितना हो गया? उनतीस की नौ हासिल दो आएगी, दो और एक तीन, बिल्कुल सही है, तीन सौ बानवे सही है। इसको रख देंगे फॉर्मूले में summation of F X upon summation of F.
तीन सौ बानवे बटे तीस तो ये हमारा आ जाएगा तेरह दशमलव ज़ीरो सात। तो ये हमारा हो गया आंसर। चार नंबर का क्वेश्चन है, चार नंबर का पूछा जाएगा, बस हमसे ये सारणी बनाते आनी चाहिए। सारणी अगर बनाते आ गई तो हमको करना इजी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ये आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन में, निम्नलिखित सारणी में दिए गए आंकड़ों के आधार पर माध्यिका की गणना करना है। इसमें माध्यिका निकालना है हमको। आंकड़े हमें दिए हुए हैं, हम देखेंगे आंकड़े, एन पहले निकालेंगे, बारंबारता ये क्या है, फ्रीक्वेंसी हमको दी है। प्राप्तांक का मतलब 33 नंबर पाने वाले विद्यार्थी दो हैं, 34 नंबर पाने वाले विद्यार्थी तीन हैं, 35 नंबर पाने वाले विद्यार्थी चार हैं, 36 नंबर पाने वाले विद्यार्थी पाँच हैं और सैंतीस नंबर पाने वाले विद्यार्थी एक है। तो इस तरीके से इनको हम क्या करेंगे, टेबल बना लेंगे। संचयी आवृत्ति क्या होती है, इसको बोलते हैं कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। क्या बोलते हैं, cumulative frequency. Cumulative frequency English में बोलते हैं। कैसे निकालते हैं इसको देख ले, एक बार ध्यान से आप समझ लें, आपसे बनने लगेगी। ये बारंबारता दी हुई है ना, बारंबारता पहली दो है तो पहली संचयी आवृत्ति क्या हो जाएगी, दो। अब इस दो में इस तीन को जोड़ना है, ये वाले दो में इस तीन को क्या करना है, जोड़ना है, तो दो और तीन पांच। फिर इस पांच में इस चार को जोड़ना है, इस पांच में इस चार को जोड़ना है, तो पांच और चार नौ, फिर नौ में पांच जोड़ेंगे, नौ और पांच चौदह, और चौदह में एक जोड़ेंगे पंद्रह। ठीक है, तो जो यहाँ पे ये लास्ट वाला आएगा वो इन सब का योग आएगा हमेशा, इस बात को ध्यान रखना है। जो यहाँ पे ये लास्ट में पंद्रह आया ये इन सब का योग आएगा, तीन और दो पांच, पांच चार नौ, नौ पांच चौदह, चौदह एक पंद्रह। यही एन की वैल्यू होती है। कैसी है, विषम है। कैसी है, विषम है। विषम के लिए फॉर्मूला क्या होता है, एन प्लस एक बटे दो पद का मान। माध्यिका का फॉर्मूला एन प्लस एक बटे दो पद का मान रख देंगे, एन बराबर पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह बटे दो आठ, आठवें पद का मान। अब आठवां पद कहाँ होगा, अब तो देखिए आठवां पद पांच के बाद होगा, आठवां पद क्या होगा, पांच के बाद होगा और नौ के पहले होगा, तो ये हमको नौ दिया हुआ है, मतलब हमारी यही वाली क्या हो जाएगी, यही वाली लाइन ले लेंगे, तीसरा नंबर, तो ये पैंतीस हो जाएगी हमारी क्या, माध्यिका। पैंतीस क्या हो जाएगी, देखिए बीच वाला है भी, ये देखिए ये बीच वाला है भी, ये पहले से बढ़ते क्रम में लिखा हुआ है तैतीस चौंतीस पैंतीस छत्तीस सैंतीस, यहाँ से भी हम डायरेक्ट आंसर टिक कर सकते थे, लेकिन क्वेश्चन चार नंबर का है तो लिखना पड़ेगा, चार नंबर बनाने के लिए बड़ा तो बनाना पड़ेगा, अगर ऑब्जेक्टिव होता तो हम देख के टिक कर देते, यहाँ से हम देखें तैतीस चौंतीस बढ़ते क्रम में लिखा है, बीच वाला होगा आंसर सीधे माध्यिका। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
चलिए, अब ये आ गई कौन सी? ये आ गया कंटिन्यूअस डाटा। कंटिन्यूअस डाटा इसको बोलते हैं, या इसको हम रो डाटा भी बोलते हैं। ज़ीरो से दस, फिर दस से बीस बीस से तीस तीस से चालीस चालीस से पचास। इसमें क्या ज्ञात करना है? सारणी से लघु विधि द्वारा समांतर माध्य ज्ञात करना है। लघु विधि वाला, लघु विधि। अब देखिए, लघु विधि क्या होती है? समांतर माध्य ज्ञात करने के तीन से चार फॉर्मूले होते हैं। एक होता है बढ़िया आराम से simplest form summation of F X upon summation of F. एक होता है A plus summation of F D upon summation of F into I. I की जगह में कहीं कहीं आपको एच भी लिखा मिलेगा, जिसको हम बोलते हैं क्लास इंटरवल। क्या बोलते हैं? क्लास इंटरवल या वर्ग अंतराल। जैसे इसमें क्लास इंटरवल कितना? ज़ीरो से दस, तो दस माइनस ज़ीरो दस का है, है ना? तो आइए इसको देख लेते हैं। ऐसी सारणी बना लेंगे, फ्रीक्वेंसी दी है, मध्य मान निकालेंगे हम। मध्य मान कैसे निकालेंगे? एक बार ध्यान से समझ लीजिए, मध्य मान निकालना आपको आ जाएगा। देखिए, मध्य मान निकालने के लिए इन दोनों को जोड़ेंगे, इसको बोलते हैं लोअर लिमिट, इसको बोलते हैं अपर लिमिट। तो इसको इसको जोड़ेंगे, ज़ीरो प्लस दस अब बटे दो, दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा? दस बटे दो मतलब पांच। ये देखिए पांच आ गया। इसको इसी तरह से जोड़ेंगे, दस प्लस बीस तीस, दस और बीस कितना हो गया? तीस, तीस बटे दो पंद्रह, फिर बीस और तीस पचास, पचास, पचास बटे दो पच्चीस, चालीस और तीस सत्तर, सत्तर बटे दो पैंतीस, पचास और चालीस कितना? नब्बे, नब्बे बटे दो पैंतालीस। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका ये है कि पहला आप निकाल लें दस बटे दस प्लस जीरो बटे दो पांच, इसके बाद इसका गैप देख लें कितने का है। गैप कितने का है? जीरो से दस, दस से बीस, दस से तीस, मतलब गैप कितने का है, वर्ग अंतराल कितने का है? दस का है। तो इसमें दस दस जोड़ते जाएं, पांच में दस जोड़ा पंद्रह, पंद्रह में दस जोड़ा पच्चीस, पच्चीस में दस जोड़ा पैंतीस, पैंतीस में दस जोड़ा पैंतालीस। अब डी कैसे निकालना है? तो डी निकालना है x minus A upon I. अब देखिए ए क्या है? ए एक कल्पित माध्य होता है जो हम बीच वाला लेते हैं। कौन सा लेते हैं? बीच वाला। तो इसको क्या मान लेंगे? ए मान लेंगे। कल्पित माध्य इसको मानते हैं। जरूरी नहीं कि बीच वाला माने, हम कोई सा भी मान सकते हैं। हम इस पांच को भी मान सकते हैं, पैंतालीस को भी मान सकते हैं, पैंतीस को भी मान सकते हैं, मान किसी को सकते हैं, लेकिन बीच वाला इसलिए मानते हैं क्योंकि कैलकुलेशन हमारा छोटा रहे, हमें जो गुणा उणा करने के लिए जो संख्याएं मिले वो हमको क्या मिले, छोटी छोटी मिले, इसलिए बीच वाले को मान लेते हैं। इसको मान लिए कल्पित माध्य। तो x minus ए, x क्या है हमारा, x क्या होगा, x हमारी ये जो फ्रीक्वेंसी होंगी ये हो जाएंगी a upon आई, आई क्या है, आई हमारा टेन है। तो इस तरीके से ये पूरी टेबल बना लेंगे और टेबल जैसे बनेगी, ये माइनस दो कैसे आया, तो ये हो जाएगा x कितना है, X मानेंगे इस मध्य मान को, ये x की वैल्यूज हो गई है ना, तो ये क्या हो जाएगा इस तरीके से देखिए पांच माइनस सात, नहीं नहीं सॉरी सॉरी, ये अपना x इसको नहीं लेंगे। देखिए हम x किसको लेते थे, summation of f x upon summation of f हम लेते थे, तो समेशन ऑफ एफ एक्स हम निकालते थे, एक संचयी आवृत्ति निकालते थे इस तरीके से। जैसे मान लीजिए सात है, फिर सात के बाद जो है तो नौ सात सोलह, इस तरीके से हम निकालते थे। तो एक कॉलम इसमें कम बना हुआ है, एक कॉलम इसमें और बनाएंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि मान लीजिए कि जैसे एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं, एक एग्जांपल देके आपको बता देता हूं कि ये निकालेंगे कैसे, डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे। डी की वैल्यू है x माइनस ए, तो x हमारा कितना हो जाएगा, मान लीजिए तीस हो गया, माइनस ए कितना हो गया, पांच हो गया, बटे दस कर देंगे तो कितना आया, तीस में से पांच गया, पच्चीस बटे दस। तो यहाँ पे मेरे को लगता है इसमें कुछ मिस प्रिंटिंग है इस टेबल में, तो मैं आपको तरीका बता दे रहा हूं एक एग्जाम्पल लेके अच्छे से, और आप उसको एक बार दिमाग में बैठा लें, ध्यान से देखना है आपको, ठीक है। तो देखिए ए हम मानेंगे एक कल्पित माध्य मानेंगे, क्या मानेंगे, कल्पित माध्य। फिर उसके बाद हम ये देखेंगे कि इस पूरे में x की वैल्यू हम क्या रख दें, x की वैल्यू क्या रख दें कि जिसमें से x की वैल्यू क्या रख दें जिसमें से हम 25 माइनस करें और 10 से डिवाइड करें तो हमको कितना मिल जाए, दो मिल जाए। इसका निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा, 10 दूनी 20, x माइनस पच्चीस बराबर 20। अब इसको उधर ले जाएंगे तो x बराबर कितना हो जाएगा, 20 प्लस पच्चीस बराबर पैंतालीस मिल गया। हमको क्या मिल गया, पैंतालीस। तो इसमें जो है तो x का मान जो हम निकालेंगे, अगर इन सबको हम सम करें, इन सबको जोड़ें तो कितना आएगा, पंद्रह पाँच बीस, बीस चालीस और पाँच पैंतालीस। इस इस दोनों को मिला करके हमारी एक x की वैल्यू आ रही है, या तो हम देख सकते हैं सबसे नीचे वाला 45। फिर अब इसके बाद देखें, अगर दूसरे स्टेप में देखें कि ये जो हम लिए हुए हैं ये 25, तो एक स्टेप ऐसा आएगा कि जब x का मान हम कितना रखेंगे, 25 रखेंगे, तो क्या हो जाएगा, 25 माइनस पच्चीस बटे दस, तो क्या हो जाएगा, जीरो बटे दस बराबर जीरो। तो एक बार ऊपर से नीचे रखेंगे, एक बार नीचे से ऊपर रखेंगे। इस वाले में x का मान मान लीजिए 15 रख दिए तो कितना हो गया, 15 माइनस पच्चीस बटे दस, तो कितना हो जाएगा, 15 में से 25 घटाए तो माइनस का 10 बटे दस, तो कितना आ गया, माइनस का एक, माइनस का एक आ गया।
फिर यहाँ पे कैसे करेंगे, यहाँ पे मान लीजिए पाँच को रखते हैं तो पाँच रखेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच माइनस पच्चीस बटे दस तो कितना हो जाएगा, बीस बटे दस, माइनस का बीस आएगा क्योंकि पच्चीस में से पाँच घट रहा है तो कितना आ जाएगा, माइनस का दो। तो बात समझ में आई, x की मान हम क्या ले लेंगे, x के मान ये सारे ले लेंगे। मैं आपको हर एक स्टेप करके दिखा देता हूं। माइनस दो कैसे आया, माइनस दो आया पांच माइनस पच्चीस बटे दस, कितना आया, माइनस बीस बटे दस, तो कितना आ गया, माइनस दो। माइनस एक कैसे आया, पंद्रह माइनस पच्चीस बटे दस, तो पंद्रह माइनस पच्चीस बटे दस, पंद्रह माइनस पच्चीस बटे दस माइनस दस बटे दस, कितना आया, माइनस एक। इस तरीके से इसको रखेंगे, फिर इसको रखेंगे, फिर इसको रखेंगे, इस तरीके से d की वैल्यू निकाल लेंगे। फिर f इंटू डी निकालेंगे। F क्या है हमारा, ये है, और d हमारा ये आ गया। तो सात दूनी माइनस चौदह, नौ एकम माइनस नौ, छह शून्यम शून्य, पांच एकम पांच और तीन दूनी छह, इस तरीके से ये आ गया। इसको जोड़ घटा लेंगे, माइनस वाले माइनस तेईस, प्लस वाले ग्यारह, हमारा आ जाएगा टोटल सम प्लस का बारह। फॉर्मूले में रख देना है, कुछ नहीं करना है। पच्चीस प्लस माइनस बारह बटे तीस गुणे दस, ए का मान पच्चीस रख दिया, समेशन एफ डी कितना है माइनस बारह, माइनस बारह रख दिया, समेशन एफ कितना आया है तीस आया है, तीस रख दिया, दस क्या है क्लास इंटरवल है, क्लास इंटरवल रख दिया, इसको सॉल्व कर लिया, पच्चीस माइनस चार इक्कीस हमारा आंसर आ गया। तो समझ में आई बात। टेबल बनाना ध्यान रखना है, डी का ध्यान रखना है, इसमें जो एक्स है, एक्स कौन सा वाला कॉलम है, ये वाले एक्स की कॉलम है, है ना। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये हमारा आ गया अगला क्वेश्चन। इसमें क्या है, समांतर माध्य में ज्ञात करना है और फिर से रो डाटा दे दिया है, मतलब कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन डाटा हमें दे दिया है, जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, इस तरीके से बारंबार तो इनकी फ्रीक्वेंसी भी दी हुई है। अब हम क्या निकालेंगे, सबसे पहले मध्यमान निकालेंगे। मध्यमान कैसे निकालते हैं, मध्यमान आपको अभी पिछले वाले में बताया है मध्यमान कैसे निकालते हैं। अब देखिए, अब जो है तो मध्यमान निकालने के लिए इसको क्या करेंगे, 20 प्लस जीरो बटे दो बराबर दस, फिर तीस प्लस ए सॉरी चालीस प्लस बीस कितना हो गया साठ, साठ बटे दो तो तीस आ गया, फिर साठ प्लस चालीस कितना हो गया सौ, सौ बटे दो पचास। इसी तरीके से निकाल लेंगे मध्यमान। इन दोनों को जोड़ते जाएंगे और दो से भाग करते जाएंगे, पहला तरीका। दूसरा तरीका आपको क्या बताया है, एक निकाल लो दस, और फिर इसके बाद इन दोनों का गैप देख लो, अंतर देख लो कितने का है, अंतर कितने कितने का है, बीस बीस का, बीस बीस सब में जोड़ते जाओ, दस में बीस जोड़ा तीस, तीस में बीस जोड़ा पचास, पचास में बीस जोड़ा सत्तर, सत्तर में बीस जोड़ा नब्बे, है ना। तो इस तरीके से देख सकते हैं। अब इसके बाद देखेंगे एफ एक्स, एफ एक्स निकालेंगे क्योंकि हमारे फॉर्मूले में आता है, है ना, समांतर माध्य का फॉर्मूला होता है summation of F X upon summation of F.
तो दोनों का गुणा कर देंगे, दस में आठ का गुणा अस्सी, पंद्रह में तीस का गुणा तो कितना, पंद्रह तीन पैंतालीस, चार सौ पचास, फिर पांच दूनी दस, एक हजार। इस तरीके से गुणा करके निकाल लेंगे, इन सबका योग निकाल लेंगे, जोड़ लेंगे और फॉर्मूले में रख देंगे। समेशन ऑफ एफ एक्स कितना आया है, दो हजार आठ सौ बीस, समेशन एफ कितना है साठ, भाग कर दिए तो सैतालीस आ गया। तो ये हमारा हो गया क्वेश्चन। I think ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, इसकी स्क्रीनशॉट वगैरह आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब हम चलते हैं, देखते हैं एक और क्वेश्चन हमारा लास्ट बचा हुआ है, इसको भी हम देख लेते हैं। इसमें क्या निकालना है, बहुलक निकालना है। हाँ, बहुलक निकालना मैं आपको बता देता हूं। अगर कहीं पर रो डाटा दिया हुआ है, मान लीजिए इस तरह डाटा दिया हुआ है, तीन पांच तीन दो एक सात तीन पांच तीन, इस तरीके से, तो बहुलक होता है जो सबसे ज्यादा बार आ जाता है, द मोस्ट रिपीटेड फ्रीक्वेंसी। अगर इस तरह का डाटा होगा तो उसमें द मोस्ट रिपीटेड फ्रीक्वेंसी और the biggest frequency is called the बहुलक। बहुलक में क्या देखें, सबसे ज्यादा बार क्या आया है, क्या आया, क्या तीन आया, एक दो तीन चार बार आया है, तो इसका बहुलक क्या हो जाएगा, बहुलक इसका तीन हो जाएगा। रो डाटा के लिए आपको बता दिया है डायरेक्ट, सबसे ज्यादा बार जो आएगा वही क्या हो जाएगा, बहुलक हो जाएगा। लेकिन अगर डाटा ऐसा कंटिन्यूअस दिया है तो हम इसमें डिसाइड करते हैं, एक बहुलक वर्ग डिसाइड करते हैं। बहुलक वर्ग, बहुलक वर्ग क्या होता है, बहुलक वर्ग होता है कि इस आवृत्ति में हमको देखना है कि सबसे बड़ा मान किसका है। तो इस आवृत्ति में हमने देखा तो सबसे बड़ा मान क्या है, छब्बीस है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा बहुलक वर्ग हो जाएगा। बहुलक वर्ग की निम्न सीमा कितनी है, चौबीस, और उच्च सीमा कितनी है, बत्तीस। तो इसको हम लेंगे एल वन और इसको लेंगे L two. Lower limit of the, lower limit of lower limit of the highest frequency table and the upper limit of the highest frequency table. इसके बाद हम देखेंगे बहुलक वर्ग हमारा हो गया चौबीस और बत्तीस, एल वन हो गया चौबीस, एल टू हो गया बत्तीस। फॉर्मूला हमारा होता है L one plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two. और ये जो होता है इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं एच से। L two minus L one का मतलब क्या है, एच है, मतलब इनके बीच में गैप कितने का है, अंतर कितने का है, तो कितने का है चौबीस, नहीं एल टू करेंगे ना तो चौबीस कहाँ करेंगे, बत्तीस ना करेंगे, ये एल टू है, बत्तीस माइनस चौबीस बराबर आठ, आठ का क्या है, गैप है, तो इसकी जगह पे हम आठ डायरेक्ट पुट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्मूला याद रखना है L one plus F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two into H. तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, अब जल्दी से देख लेते हैं।
बहुलक है, फॉर्मूला हमारे पास है। अब देखिए ये एफ़ नॉट, एफ़ वन और एफ़ टू कैसे निकालेंगे? तो जो बहुलक वर्ग हमने माना है, चूँकि ये हमारी एफ वाली लाइन है, फ्रीक्वेंसी हमारी ये वाली लाइन है, तो ये सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है। इसके जस्ट पहले जो फ्रीक्वेंसी होगी इसको बोलेंगे एफ जीरो, जो ये वाली होगी इसको एफ वन, और जो ये वाली होगी इसको एफ टू। देखिए जीरो शुरू होगा, जीरो एक दो, तो जो सबसे ज्यादा होगा वो बहुलक वर्ग होगा, उससे पहले वाला एफ जीरो होगा, उससे बाद वाला एफ टू होगा और वो स्वयं एफ वन होगा। ये सारी वैल्यूज आ गई, रख दिए, इसमें रख देंगे। एल वन कितना है चौबीस, एफ वन कितना आया हमारा, एफ वन आया छब्बीस, एफ नॉट कितना आया, एफ जीरो आया हमारा बीस, उसके बाद टू इंटू एफ वन कितना है, एफ वन है छब्बीस, माइनस एफ नॉट कितना है बीस, माइनस एफ टू कितना है पंद्रह, उन्हें बत्तीस माइनस चौबीस। इसको सॉल्व करेंगे, ये आ गया, सॉल्व करके जब निकालेंगे तो छब्बीस दशमलव आठ जीरो आ रहा है। ठीक है, इसको हल करके इसको निकाल लेंगे। तो इस तरीके से हमको सारे क्वेश्चन करना है। ये आपको जो 10 से 11 क्वेश्चन करवाए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप यही सेम क्वेश्चन पढ़ के चले जाएंगे तो आपको इन्हीं में से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब इस वीडियो को आज की खत्म करते हैं। ये शायद लास्ट क्वेश्चन ही होगा, हाँ लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद इसको हम खत्म करते हैं। चलिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, है ना, इसी तरीके से बने रहें हमारे साथ और <clears throat> अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करते रहें। चलिए ओके, thank you.